हेलो माय लवली फ्रेंड्स, मैं हूँ रिंकू और स्वागत है आपका मेरे चैनल apna kitchen में। आज मैं आपके लिए अंडे की एक ऐसी डिलीशियस रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे आपने ना तो पहले कभी बनाया होगा, ना खाया होगा और ना ही कभी देखा होगा। एकदम यूनिक रेसिपी है फ्रेंड्स और इस रेसिपी को ना सप्ताह में आप दो से तीन बार तो बनाएंगे ही, क्योंकि बनाने का तरीका एकदम आसान है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है, सुपर से भी ऊपर टेस्टी लगता है ये। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 100 ग्राम फ्रेश ताज़ा मीठा मीठा एकदम हरा मटर लिया है और पांच उबले अंडे लिए हैं। अंडों का मैंने छिलका हटा लिया है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, अंडों को ग्रेट कर लेंगे, यानी कि कद्दूकस कर लेंगे। तो अंडों को ग्रेट करने के लिए इस तरीके की पतले जाली वाले ग्रेटर का इस्तेमाल ना करें, ऐसे मोटे जाली वाले ग्रेटर से हमें अंडों को ग्रेट करना है। अगर आप अंडों को पतले जाली वाले ग्रेटर से ग्रेट कर देंगे ना तो अंडों के जो लच्छे निकलेंगे एकदम पतले पतले और बहुत ही मैसी से दिखेंगे, इसलिए हमें मोटे जाली वाले ग्रेटर से अंडों को ऐसे ग्रेट करना है। मोटे जाली वाले ग्रेटर से अंडों को ग्रेट करने से क्या होता है, अंडों के लच्छे जो निकलेंगे एकदम बड़े-बड़े निकलेंगे और देखने में काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं। तो इसलिए पतले जाली वाले ग्रेटर का इस्तेमाल ना करें। और एक एक कर कर इस तरीके से देखिए केयरफुली सारे अंडे को ग्रेट कर लेंगे। बड़े ही ईजिली ये ग्रेट हो जाते हैं, मतलब बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगता है इसे ग्रेट करने में। तो यहाँ पे मैंने पांचों अंडों को कद्दूकस कर लिया है, यानी कि ग्रेट कर लिया है। और आप देख सकते हैं इनके लच्छे कितने बड़े-बड़े और कितने प्यारे खिले-खिले दिख रहे हैं, है ना। तो इसलिए हमें ऐसे मोटे जाली वाले ग्रेटर से अंडों को ग्रेट करना है। तो चलिए अभी इसे साइड में रखते हैं और फटाफट से हम चलते हैं कुकिंग के प्रोसेस में। अब एक कढ़ाई में ले लेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच तेल और तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे। मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच कलौंजी, एक चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन और तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च। साथ ही में डाल देंगे आधा इंच ग्रेट किया हुआ अदरक। तो मैंने आधा इंच अदरक को ग्रेट करके लिया है, मतलब कद्दूकस करके लिया है। इसमें इस तरीके से बारीक कटी हुई लहसुन और कद्दूकस किया अदरक बहुत ही अच्छा टेस्ट लेकर आता है, लेकिन आप चाहें तो इसके जगह पर अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। अब इन सभी को पहले हल्का सा भून लेंगे, फिर इसमें डाल देंगे तीन मीडियम साइज़ का ऐसे बारीक कटा हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है, ये देखिए। तो बस प्याज को हमें इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे फ्रेश हरा मटर। अभी सर्दियों में एकदम ताज़े ताज़े मीठे मीठे फ्रेश हरा मटर आ रहे हैं, तो इसमें फ्रोजन हरा मटर का इस्तेमाल ना करें, ऐसे फ्रेश ताज़े हरा मटर का इस्तेमाल करें। ताज़े मीठे हरा मटर इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा टेस्ट लेकर आता है। इसे प्याज के साथ अच्छे से मिला देंगे और ढक करके पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो पाँच मिनट मैंने इसे पका लिया है और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मटर हमारे खूब अच्छे से कुक हो गए हैं, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट तक कुक हो गए हैं। और इस तरीके से जब मटर को हम भून लेते हैं ना, तो इसमें बहुत ही बढ़िया एक सौंधा सौंधा सा फ्लेवर आ जाता है, जो इस रेसिपी के टेस्ट को अलग ही लेवल पर ले जाता है। बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होती है हमारी रेसिपी। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को कद्दूकस करके लिया है। आप चाहें तो इसके जगह पर टमाटर का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
साथ ही में डाल देंगे ड्राई मसाले, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। और तड़कों में हम लोग हरी मिर्च का इस्तेमाल किए हैं तो यहाँ पे तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ध्यान से डालिएगा। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और दो से तीन टेबल स्पून पानी डालकर मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम करेंगे मसालों की खूब अच्छे से भुनाई, क्योंकि जितने बढ़िया से मसाले भुने रहेंगे ना फ्रेंड्स, उतना ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होगी हमारी रेसिपी। तो मसालों को खूब अच्छे से भुनिएगा। तो इसे ढक करके लो टू मीडियम फ्लेम पर आठ से दस मिनट तक भुनेंगे। तो अभी इसको भूनते हुए मुझे पाँच ही मिनट हुए हैं और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसाले खूब मज़े से भुन रहे हैं और टमाटर भी देखिए मज़े से कुक हो रहे हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे भी मसालों के साथ अच्छे से मिला देंगे। और अब हम इसे फिर से ढक देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। मतलब टोटल मसालों को हमें आठ से दस मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर भुनना है। तो टोटल आठ से दस मिनट हो गए मुझे इसे ढक करके भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इनमें से तेल सेपरेट होने लगे हैं और ये देखिए सारी चीज़ें खूब अच्छे से भुन गए हैं, है ना। प्याज टमाटर देखिए गलकर एकदम सॉफ्ट हो गए हैं और इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेट किए हुए अंडे, यानी कि कद्दूकस किए हुए अंडे, और साथ ही में डाल देंगे खूब सारा हरा धनिया। इसमें हरा धनिया बहुत ही अच्छा टेस्ट, फ्लेवर और खुशबू लेकर आता है। तो इसमें एक मुट्ठी कम से कम हरा धनिया ज़रूर से डालिएगा। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इसे ढक करके पाँच मिनट तक पकाएंगे। फ्रेंड्स, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो पाँच मिनट हो गए मुझे इसे लो फ्लेम पर पकाते हुए। मैंने बीच बीच में ढक्कन हटाकर चला भी लिया था, जिससे कि नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। और ये लीजिए friends, wow look at this friends, हमारी सुपर डुपर डिलीशियस, आप इसको अंडे का कीमा बोल सकते हैं, बन के रेडी है एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। तो चलिए इसको और थोड़ा सा चटपटा और फ्लेवरफुल बनाते हैं। इसमें डाल देंगे आधा नींबू का रस। नींबू का रस डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया चटपटा सा फ्लेवर आ जाता है और इसका टेस्ट डबल हो जाता है, मतलब सुपर से भी ऊपर टेस्टी बनकर तैयार होता है ये। तो इसमें नींबू का रस जरूर से डालिएगा। अब हम इसे अच्छे से मिलाकर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ढक कर इसे दो मिनट छोड़ देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्टी चटपटी चटकारेदार अंडे का कीमा एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और खाने में ये सुपर डुपर डिलीशियस लगता है। आप इसे रोटी से खाइए या पराठा से, पूरी से खाइए या फिर दाल चावल के साथ, या फिर आप इसे नॉन के साथ खाइए या कुलचा के साथ, सबके साथ ये खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है। तो अंडे का कीमा तो आपने कई तरीके से बनाया होगा, एक बार मेरा तरीका अपना कर देखना फ्रेंड्स, सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे और हर बार आप अंडे का कीमा ऐसे ही बनाएंगे। बनाने का तरीका जितना आसान है ना, खाने में ये उससे ज़्यादा डिलीशियस लगता है और देखने में भी लग रहा है ना बहुत ही टेम्पटिंग। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अंडे का कीमा जिनको भी बनाकर खिला देंगे ना, सब लोग तारीफ़ करते नहीं थकेंगे और पूछेंगे ज़रूर आपने बनाया कैसे है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई यूनिक और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.